वेल्कम एवरीवाइन इन दिस लेक्चर वी आर गोईंग टो स्टार्ट अन्यू चैप्टर दैट इस कॉल दी रेस्पिरेशन इन प्लांट हम लोगों का यह क्लास नाइन का चैप्टर है अभी तक जो हम लोग ने देखा था इसके पीछे का चैप्टर वह आपका सीट्स था सीड जर्मिनेशन से ओलों से फ्लावर संगर हम लोग में कर लिया आप हमको रहस्पिरेशन इंप्लांट देखना की तो होते क्या हैं रेस्पिरेशन से गणKEड़ी मिल्क प्रॉस्द रहस्पिरेशन इन साब केटाबवालिक प्रॉसेश इन विज ऑक्सेडेशन ऑफ गुलुकोस टेक प्लेस यह समाझ में आ रहा हूं पर नहीं पर समाझ में आ रहा हूं समझाता हूं रेस्पिरेशन एक केटाबॉलिक प्रोसेस है जिसमें गुलुकोस को ऑक्सेडेशन होता है इन लिविंग सेल तो रिलीज एनर्जी एनर्जी को रिलीज करने के लिए प्रोसेस होता है क्लियर अब रेस्पिरेशन यह साइंटेफिक टम से आपको साइब नहीं समाझ में आगा सिंपर टम समझें रेस्पिरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या है कि हमारे जो फूड्स है वो ब्रेकडाउन होते हैं और फिर रिलीज होते हैं एनर्जी के फॉर्म में उसको हम रेस्पिरेशन कहते हैं रेस्पिरेशन इजा प्रोसेस इन विच देफूड इस गेट ब्रेकडाउन एंड रिलीज एनर्जी अब यहां पर बात हुई है एनर्जी की वाट इस एनर्जी एनर्जी इस बेसिक तिंग्स विच रिकुवाइब फॉर एन और्गनिजम तो एक्टिविटी इस को करने के लिए एनर्जी की ज़़ुरत होती है और एनर्जी जो है कि हमें मिलते कहां से है एनर्जी विगेट फॉर्ट से मिलता है दैट फूड डाइजेस्टेट इन फॉर्म आफ ग्लूपोस एन ग्लूपोस फाइनली रिलीज इन एन एनर्जी इन स्टेट क्लिए क्लिए है है क्या होता है क्ट आप अलिए डो प्रोसेस रेलव बनने और यह बिगडра ने तो ऐसके इसको बोलते हैं में 2 14 13 my data Please बनती है मतल ehad मतलब जुढ़ना तो energy कट जाती है भाटी से होती है उसको character बोलेस तो ऐसे वर्ड को connect करें तो आपको आपको या garbage केसे एक आपको समझे हुए यह हुआ अब रेस्पिरेशन जो होता है इन सिरीज और प्रोचेज तो simply क्वालज अब दो में अब होता है यह दो सिरीज में घॉजिकाल प्रोचेज में होता एद इन second one is chemical process दो प्रोसेस में होता है आपका ब्रीधिंग केमिकल प्रोसेस में आपका सेलूलर रेस्पिरेशन अब सबसे पहले समझते हैं ब्रीधिंग जब हमारे बॉड़ी से या बाहर से कोई एक्सचेंज हो रहे है गैसेस का इसका फिजिकल प्रोसेब और सिंपल ब्रीधिंग के एक्सचेंज ऑफ गैसेस फ्रॉम दी एटमॉस्फियर तो दी एल्वीलर और दी लंग्स का एक पार्ट होता है जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस का थे रहते हैं यहलेशी अगत में पहले विदिंग दो पार्ट में हैं एक आरिक म्याउस्फ ओर 009.01.07 इसे भी क्या करते हैं एन इनलेशन वी टेक एर फ्रम दी एटमोस्प्रेर एक्सलेशन गिव आउट कारबन डायोकसाइड एर जो हम ले रहे थे उसमें हमें ऑक्सीजन चाहिए और गिव आउट ऑक्सीजन फ्रम दी अल्विलर अल्विलर आपने बाडी से इस वार दी एक्सल करते हैं यहें निए पिद्धिशन फिसर्लेशन गुंट तो इस फिसिया क्या मैं चाहिए इस सेल्विलर एंड चाहिए और मितोफंद्री आप और माइटो कॉंड्रे जो पावर हाउस अब दी इस इसी वज़े से इसको कहते हैं कि क्यों जब रेस्पिरेशन यहां पहुँच जाता है तो यहां पे जो है कि एनर्जी के सेंथेसल होती है और एटीपी के फॉर्म में निकालता है थाटीएट एटीपी पूरे सेल्स में नि इनर्जी के सिवडियी सेल एनर्जी के सिवडियेत सिर्टिंदी फॉर्स तुर सपरे सथी एक फॉर्सपें यह होता है یہ रेस्पिरेशन दस्ब्रे ऑफोटिंग का है अब दस्फेलिर्ट जनरली अकरिंगर इन विश पाट आप दी ब्रांट रस्पिरेशन अगर तो रस्पिरेशन अगर इस्टोमेटा सबसे ज्यादा जो होता है वह आपका इस्टोमेटा से होता है क्लियर और लेंटिसर्स एंडी रूट है प्लस न्यूमेटो फोर इस्टोमेटा जो आपके लीफ में प्रेजेंट होते वहां से लेंटिस आपके इस्टेंस के आउटर लेयर में आउटर लेयर और कवरीं पेर रूट होटेस निमेटो फोर यह एरिएल रूट है अपके तो गया आजाती हैं अनुद इस्वाहां उसने पोर्स प्रेजेंट होते हैं जनरली मैं ग्रूब वोगेरा में प्रजेंट होते हैं लेक साइड में जो प्लांट्स होते हैं तो ये रेस्पीरीशन होते हैं गहां उन respiration होते हैं तो जनरल अगर हम लोग बात करें तो हम लोग ने पढ़ा क्या भी तक respiration को समझा कि respiration क्या होता है और respiration से हमने catabolis anabolis energy का breakdown और उसमें जो addition होता उसको समझा फिर उसके बाद हम लोग ने समझा कि energy energy क्या होती है energy एक सिंपोजिश थिंग्स होती है जो हमें अपने life को सर्वाइब करने के लिए करने के लिए ज़रूरत होती है और फूड के form में मिलती है अब फूड जो है ग्लुकोस ब्रेकडाउन होता है एनर्जी का रिलीज करता है जब ब्रेदिंग करते हैं इनलेशन के फॉर्म में फिर उसके बाद हम लोग ने कैमिकल जब वहां पर यूटिलाइजेशन होते हैं को हम थोड़ा डीटेल पढ़ेंगे जब हम लोग टाइपस और रेस्पिरेशन को देखेंगे तो यह हुआ आपका सेलूलर रेस्पिरेशन अब आकर कहां करता है तो यह था आपका छोटा सा ब्रीफ डिस्केशन यह चोटा ही चैप्टर है अगले लेक्चर हम मिलेंगे टाइपस और रेस्पिरेशन से मिलेंगे और वही उतना सा में पार्ट है इस चैप्टर का उसको जब हम देखेंगे चैप्टर हमारा फिनिश होज़गा तो वेट जब तर लेक्चा नहीं आता है तब तर इससे आप संतुस्ठी बना रखे थांक्यू अग्यू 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 अग्यू